नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। तथ्य में हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 के बहाल होने से पहले भारत के साथ व्यापार शुरू नहीं करने का दम्भ भरने वाले ना पाकिस्तान <laughs> पाकिस्तान की अकड़ ढीली पड़ गई है। नकदी संकट से जूझ रहे पाकिस्तान के दवा नियामक ड्रग्स कंट्रोल ने कहा है कि अस्पतालों और आम नागरिकों के अपने इस्तेमाल के लिए भारत से कैंसर रोधी दवाओं और टीकों सहित महत्वपूर्ण दवाएं आयात करने पर प्रतिबंध नहीं है। मीडिया की एक खबर में शुक्रवार को यह जानकारी दी गई। भारत जान बचाने वाली दवाओं के निर्यात का बड़ा खिलाड़ी है और दुनिया भर में दवाओं का निर्यात भी करता है। समाचार पत्र the news international की खबर के अनुसार drug regulatory authority of Pakistan DRAP ने बृहस्पतिवार को कहा कि आयात नीति आदेश 2022 के तहत अपने उपयोग के लिए भारत से महत्वपूर्ण दवाएं, कैंसर रोधी दवाएं और टीके आयात करने पर अस्पतालों या आम आदमी पर कोई प्रतिबंध नहीं है। हालांकि इसके लिए प्राधिकरण से पहले आपत्ति प्रमाण पत्र NOC लेना होगा। DRAP अधिकारियों का बयान स्वास्थ्य पर सांसदों की स्थायी समिति के एक सत्र के दौरान आया है। सत्र में सांसद प्रोफेसर मेहर ताज रोगानी ने वित्तीय संकट के बीच देश में कई आवश्यक दवाओं की अनुपलब्धता का मुद्दा उठाया था। DRAP के अधिकारियों ने इस पर कहा, पाकिस्तान में कुछ आवश्यक दवाओं की अनुपलब्धता को देखते हुए आम लोग और अस्पताल भारत से सीधे दवाएं आयात करने के लिए NOC के लिए आवेदन कर सकते हैं। वर्तमान में आयात नीति आदेश 2022 के तहत भारत से किसी भी दवा के आयात पर कोई प्रतिबंध नहीं है। पाकिस्तान के अंबानी कहे जाने वाले अरबपति मियां माशा ने अभी कुछ दिन पहले ही शहबाज सरकार से अपील की थी कि वह भारत के साथ व्यापार को फिर से शुरू करे। उन्होंने कहा था कि अब यह व्यापार शुरू होता है तो पाकिस्तान की कंगाली भी दूर हो जाएगी। शहबाज सरकार ने इस सुझाव को खारिज कर दिया था और कहा था कि जब तक कश्मीर में अनुच्छेद 370 बहाल नहीं होगा तब तक भारत के साथ कुछ व्यापार शुरू करना संभव नहीं। पाकिस्तान का कपड़ा उद्योग भी मांग कर रहा है कि उसे कपास के आयात की मंजूरी दी जाए, लेकिन शहबाज सरकार इसे अनसुना कर चुकी है। इससे पाकिस्तान में सैकड़ों फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं, यानी ताले लग गए हैं और लोग बेरोजगार हो गए हैं। जी हाँ, तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।